Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की video में हम frantzfanon के एक बहुत important work black skin white mask को डिस्कस करेंगे। Frantz Fanon twentieth century post colonial literature की एक प्रोमिनेंट फिगर है एंड एक राइटर होने के साथ साथ वो एक political theorist, journalist, psychoanalyst and psychiatric भी थे। इनका पूरा नाम इब्राहिम फ्रांज ओमर फैनन है एंड इनका जन्म आइलैंड ऑफ मार्टिनिक में हुआ था, जो कि तब फ्रेंच कॉलोनियल रूल के अंडर था। तो एथनिकली वो वेस्ट इंडियन थे एंड उनके पेरेंट्स स्लेव थे। So being a black guy उन्होंने दूसरे ब्लैक पीपल की सफरिंग्स को समझा एंड उनके बारे में लिखा। उनके कुछ नोटेबल वर्क्स हैं black skin white mask, the rest of the earth, a dying colonialism, towards the African revolution, alienation and freedom etcetera. In works में आपको कॉलोनियलिज्म, रेशिज्म एंड डिस्क्रिमिनेशन जैसे थीम्स मिलेंगे, क्योंकि वो अपने वर्क्स में यही बताया करते थे कि इन सब चीज़ों का ब्लैक पीपल के माइंड, उनकी लाइफ्स एंड उनके रिलेशनशिप पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता था। तो आज जिस टेक्स्ट को हम पढ़ने वाले हैं ये फैनन की ऑटोबायोग्राफी भी है, केस स्टडी भी है, फिलॉसफी भी है एंड साइको एनालिटिक थियरी भी है। इसमें उन्होंने अपने एंड दूसरे कलर्ड पीपल के एक्सपीरियंस को बताया कि वाइट कंट्रोल सोसाइटीज़ में उन्हें क्या कुछ फेस करना पड़ता था। तो इस वर्क को सबसे पहले 1952 में पब्लिश किया गया था एंड इसे ओरिजिनली फ्रेंच में ही लिखा गया था, क्योंकि उनका जन्म एक फ्रेंच कॉलोनी में हुआ था एंड उन्हें इस लैंग्वेज की अच्छी खासी नॉलेज थी। और इसकी translation Charles L Markman and Richard Philcox ने की थी। इस टेक्स्ट को एट चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है। तो आइए इन्हें पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो इसके इंट्रोडक्शन में फैनन कहते हैं कि वो रेशिज्म एंड कॉलोनियलिज्म को समझने के लिए साइको एनालिटिक थियोरी को यूज़ कर रहे हैं एंड वो अपने रीडर से पूछते हैं that what does man want and what does black man want. उन्होंने मैन एंड ब्लैक मैन को सेग्रीगेट क्यों किया? क्योंकि दोनों ही अपनी रेशियल आइडेंटिटीज़ में फंसे हुए हैं। जो वाइट हैं वो अपने आप को सुपीरियर मानते हैं एंड ब्लैक को इन्फीरियर, और कहीं ना कहीं ब्लैक्स ने भी उनके इस परसेप्शन को सही एंड अपने आप को अनफेवरेबल मानना स्टार्ट कर दिया है। उनकी ये साइकी डेवलप कैसे हुई एंड कैसे कॉलोनाइजर्स ने कलर्ड पीपल के सामने ऑब्स्टेकल्स क्रिएट करना स्टार्ट किए, फैनन हमें ये भी बताते हैं। तो इसके फर्स्ट चैप्टर का नाम है the black man and language. तो फैनन के अकॉर्डिंग लैंग्वेज ही एक ऐसा टूल है जिसके थ्रू कॉलोनाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है। फैनन यहाँ पे एंटीलियंस की बात बताते हैं, जो कि एंटीलीज के इनहेबिटेंट्स हैं। उन्होंने जब फ्रांस में माइग्रेट करना स्टार्ट किया तो उन्होंने रियलाइज़ किया that French is the language of power and culture, and जब वो इसे पढ़ लेंगे या इसे सीख लेंगे तो वो भी सिविलाइज्ड कहलाएंगे।
तो ऐसे एंटीलियंस फ्रेंच लैंग्वेज सीखते हैं एंड उनके कल्चर में भी असिमिलेट होते हैं ताकि उन्हें भी सुपीरियर माना जाए। लेकिन जब वो फ्रेंच लैंग्वेज में भी प्रोफिशिएंट हो जाते हैं तो वो देखते हैं कि सोसाइटी तो अब भी उन्हें इन्फीरियर ही मान रही है क्योंकि वो लोग ब्लैक हैं। वो लोग ये भी देखती हैं कि कॉलोनाइजर्स दूसरे लोगों को, जैसे कि रशियंस हो गए या फिर जर्मन्स हो गए, उन्हें फिर भी अच्छा मानते हैं, चाहे उन्हें फ्रेंच इतने अच्छे से बोलने भी नहीं आती। क्यों? क्योंकि उन लोगों की अपनी एक लैंग्वेज तो है, वेयर is coloured people की तो कोई लैंग्वेज ही नहीं है, इसीलिए वो लोग इन्फीरियर ही हैं। तो फैनन यहाँ पे यही बताना चाह रहे हैं कि एक ब्लैक मैन वाइट मैन की लैंग्वेज सीख कर उसके जैसा बनना चाह रहा है, लेकिन वो चाहे कुछ भी कर ले, वाइट पीपल उसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे due to his blackness. Fanon अपने रीडर से ये भी पूछते हैं कि कलर्ड पीपल वाइट्स को अपनी इंटेलिजेंस प्रूव करने में क्यों लगे हुए हैं, वो अपने आप को लोअर मानने में क्यों लगे हुए हैं। वो चाहे उनके लिए कुछ भी कर लें, लेकिन वाइट्स कभी भी उन्हें अपने इक्वल नहीं मानेंगे और ना ही वो कभी चाहेंगे कि ब्लैक्स एजुकेटेड हों या वो कार्ल मार्क्स जैसे फिलोसफर्स को पढ़ें। एमी सीजर, जिन्हें कि फैनन अपना आइडियल मानते थे, जिन्होंने लियोपोल्ड सेंगर के साथ मिलकर नेग्रीट्यूड मूवमेंट स्टार्ट की थी, उन्हें फ्रेंच की बहुत ज़्यादा नॉलेज थी। तो वो भी क्या अपने इस नॉलेज को या अपने स्किल को अपनी रेस के नीचे दब जाने देते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। तो दूसरे कलर्ड पीपल को भी ऐसा नहीं करना चाहिए और उन्हें वाइट्स को कॉपी करना भी छोड़ देना चाहिए और अपनी पोटेंशियल पे यकीन रखकर उन्हें सेल्फ रिलायंट बनना चाहिए। तो सेकेंड चैप्टर में फैनन ब्लैक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स की बात करते हैं। वो ये कहते हैं कि ब्लैक पीपल को ऐसा लगता है कि उनकी ब्लैकनेस के कारण उन्हें दूसरे रिसोर्सेज से दूर रखा जा रहा है। अगर उन्हें अपनी लाइफ डिग्निटी के साथ जीने की अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रही तो इसका कारण उनकी ब्लैकनेस नहीं बल्कि रेशिज्म है, जिसको कि कॉलोनाइजर्स ने डेवलप किया है। और ये लोग अपने कलर को लेकर नेगेटिव होने लगे। इन्हें ऐसा लगने लगा कि अगर ये लोग वाइट वर्ल्ड में एंटर करेंगे तो ही इन्हें रिस्पेक्ट मिलेगी, अदरवाइज़ नहीं। यहाँ पे फैनन मायोट केपशिया की एक novel I am Martinican woman के बारे में बात करते हैं। इसकी प्रोटैगनिस्ट एक ब्लैक वुमन है, वो एक वाइट मैन को पसंद करती है एंड उससे शादी करना चाहती है क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि उसके साथ शादी करके उसका स्टेटस राइज हो जाएगा और उसकी इन्फीरियरिटी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन फैनन ने इस ऑब्सेशन को गलत बताया है। वो कहते हैं कि वाइटनेस को सिविलाइजेशन, ब्यूटी एंड वर्चू के साथ क्यों जोड़ा जाता है? ऐसा क्यों माना जाता है कि एक वाइट मैन में ही सारी अच्छी क्वालिटीज़ होती हैं, ब्लैक मैन में भी हो सकती हैं एंड हो सकता है कि उनसे ज़्यादा ही हों। अब यहाँ पे फैनन अब्दुल्ला साजी की नॉवल नीनी के बारे में भी बात करते हैं। इसकी प्रोटैगनिस्ट नीनी एक बायरेशियल वुमन है एंड वो भी एक वाइट मैन से शादी करना चाहती है ताकि वो भी एक वर्चुअस एंड सिविलाइज्ड वर्ल्ड में एंटर हो जाए। ऑल्दो एक ब्लैक मैन उसके लिए पूरा डिवोटेड है, लेकिन वो उसे रिजेक्ट कर देती है। तो यहाँ पे ये बात पता चलती है कि उसने भी रेशिज्म को इंटरनलाइज कर लिया है।
तो ऐसे इन जैसी कुछ कलर्ड वीमेन को ये लगता है कि अगर उन्हें अपने आप को बचाना है तो उन्हें वाइटनेस का सहारा लेना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगी। तो थर्ड चैप्टर में वो इसकी रिवर्स सिचुएशन बताते हैं। वो बात करते हैं रीन मैरन की एक novel a man like any other. इसका प्रोटैगनिस्ट यॉन वेन्यूज एक ब्लैक मैन है। वो टैलेंटेड तो है लेकिन वो हमेशा अपने आप को प्रूव करने में लगा रहता है। तो वो भी एक वाइट वुमन के साथ रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करना चाहता है ताकि वो भी वाइट सोसाइटी में एंटर हो जाए, उसे वहाँ से एक्सेप्टेंस मिले। वो इस एक्सेप्टेंस को पाने के लिए बहुत स्ट्रगल करता है, लेकिन जब उसे ये नहीं मिलती तो वो बहुत सफ़र करता है और इस सफरिंग को फैनन ने अबेंडनमेंट न्यूरोसिस का नाम दिया है। उसे ऐसा लगता है कि उसकी रेशियल आइडेंटिटी ही उसकी प्रॉब्लम्स का कारण है, लेकिन ऐसा नहीं है। उसके आसपास ऐसे सर्कमस्टांसेस क्रिएट किए गए हैं कि उसे ऐसा लगने लगा है। इसके जैसे और कलर्ड पीपल को भी यही चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं और उन्हें ऐसा लगने लगता है कि उन्हें सोसाइटी से अलग कर दिया गया है। फोर्थ चैप्टर में वो ऑक्टेव मैनोनी की एक book the psychology of colonisation को एनालाइज करते हैं। मैनोनी एक फ्रेंच साइको एनालिस्ट हैं। मैनोनी ने अपने इस वर्क में कॉलोनाइजर्स एंड कॉलोनाइज्ड की साइकी को एनालाइज किया है और इसी के बेसिस पे उन्होंने डिपेंडेंसी थियोरी दी है, जिसमें उन्होंने बताया है कि ब्लैक्स के माइंड में ये इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स इसीलिए आया क्योंकि वो लोग माइनॉरिटी में थे। वो लोग ये सोचने लगे कि वो लोग तो अनसिविलाइज्ड हैं और इसीलिए उन्होंने वाइट सुपीरियरिटी को अपने ऊपर इस्टेब्लिश करने की परमिशन दी। और मैनोनी ये भी कहते हैं कि उनके अंदर ये इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स स्टार्टिंग से ही होता है, वो लोग सेल्फ सफिशिएंट नहीं होते, उन्हें हमेशा ऐसा लगता है कि कोई और आएगा उनका सहारा बनने के लिए। तो ऐसे वो कहते हैं कि इनकी ब्लैकनेस ही या इनका इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स ही कॉलोनाइजेशन के स्टार्ट होने का कारण बना। अब फैनन उनकी इस थियोरी को रिफ्यूट करते हैं और कहते हैं कि ब्लैक पीपल की ऐसी साइकी स्टार्टिंग से नहीं थी बल्कि इसे बिल्ड किया गया है। वो कहते हैं कि यूरोपियंस ने कॉलोनाइजेशन स्टार्ट किया और ऐसी रेशिस्ट सोसाइटी बनाई जिसमें कि उन्होंने लोगों को डिवाइड किया ताकि उन पे रूल करना आसान हो। उन्होंने अपनी लैंग्वेज एंड कल्चर को उन पे इम्पोज करना स्टार्ट किया जिसकी वजह से उनकी आइडेंटिटी ख़त्म होती गई। कलर्ड पीपल के माइंड में ये प्लांट किया गया कि तुम लोग अनसिविलाइज्ड हो, बारबरस हो एंड सिविलाइजेशन क्या होती है या कल्चर क्या होता है ये तुम लोग हमसे सीखो। आगे वो मैनोनी के बारे में लिखते हैं कि उन्होंने कैरेबियन कल्चर को अच्छे से जाना ही नहीं और इसीलिए वो कलर्ड पीपल की साइकी को भी अच्छे से नहीं समझ सके।
तो फिफ्थ चैप्टर में वो अपने कुछ एक्सपीरियंसेस को बताते हैं कि Black Skin के साथ इस सोसाइटी में रहना कितना मुश्किल है। वो लोग चाहकर भी अपने आप को यूनिक ह्यूमन बींग्स नहीं मान सकते क्योंकि सोसाइटी ने उन्हें ऑब्जेक्टिफाई किया हुआ है, उन्हें कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है एंड उन्हें ह्यूमन भी नहीं समझा जाता। आगे वो बताते हैं कि एक बार की बात है, वो फ्रांस की स्ट्रीट्स में घूम रहे थे, एक बच्चा उनकी तरफ देखकर डर जाता है एंड कहता है, लुक अ निग्रो। उन्हें ये सुनकर दुख भी होता है एंड गुस्सा भी आता है कि उन्हें एक इंडिविजुअल क्यों नहीं समझा जाता, उन्हें डीह्यूमनाइज क्यों किया गया है। उन्हें हमेशा से ही यही सुनने को मिला है that you are not white, और ऐसी चीज़ें सुन सुनकर उनके माइंड में भी डाउट होने लगा है अपनी रेस को लेकर। फिर वो अपनी सिचुएशन को ज्यूज़ के साथ भी कंपेयर करते हैं कि उन्हें भी ऐसे ही डिस्क्रिमिनेशन को फेस करना पड़ा था, लेकिन उनका तो ये एक फेथ है, वो लोग इसे छोड़ भी सकते हैं, लेकिन वो लोग अपनी ब्लैकनेस भला कैसे छोड़ें। आगे वो बात करते हैं नेग्रीट्यूड मूवमेंट की, जो कि फ्रेंच स्पीकिंग अफ्रीकन राइटर्स ने स्टार्ट की थी, जो कि कॉलोनियल रूल को अपोज करती थी एंड ब्लैकनेस को रिटेन करती थी। फैनन इसके कुछ एस्पेक्ट्स को अपोज भी करते थे क्योंकि कहीं ना कहीं जो ब्लैक्स को लेकर स्टीरियोटाइप्स बने थे, ये मूवमेंट उन्हें सही ठहराती थी। तो नेक्स्ट है सिक्स चैप्टर एंड इसमें फैनन बताते हैं कि रेशिज्म के कारण ब्लैक पीपल को कौन-कौन सी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी। पैथोलॉजी किसी डिसीज़ को ही कहते हैं एंड इतना कुछ सहना उनके लिए किसी डिसीज़ से कम नहीं था। फैनन बताते हैं कि रेशियल सोसाइटीज़ में बच्चों को स्टार्टिंग से ही ये सब कुछ सिखाना स्टार्ट कर देते हैं, जैसे उन्हें एडवेंचर स्टोरी सुनाई जाती हैं तो उनके जो हीरोज़ होते हैं वो वाइट ही होते हैं। इवन ब्लैक मेजॉरिटी एरियाज़ में भी बच्चों को यही बात सिखाई जाती है कि वाइटनेस ही सुप्रीम है और वो लोग चाह कर भी उनसे आगे नहीं आ सकते। एंड ऐसे बड़े होते होते वो अपने सेल्फ को खो देते हैं एंड अपने आप को सब ह्यूमन एंड अंडर प्रिविलेज्ड मानने लगते हैं। फिर फैनन सेक्सुअलाइजेशन के कॉन्सेप्ट की भी बात करते हैं कि वाइट पीपल को ऐसा लगता है कि ब्लैक मैन ओवर सेक्सुअलाइज हैं लाइक बीस्ट, और इनसे वो अपनी वाइट विमेन को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। तो ऐसे रेशिज्म से ये पैथोलॉजी सिर्फ ब्लैक्स में ही नहीं आई बल्कि वाइट्स में भी आई, उन्हें भी उनसे डर लगने लगा। और ऐसी ही थिंकिंग वो लोग ज्यूज़ के लिए रखते थे जिसे कि एंटी सेमिटिज्म कहा जाता है। वो लोग अपनी विमेन को इनसे भी प्रोटेक्ट करना चाहते थे। हमें पता है कि हिटलर ने ज्यूज़ के साथ क्या कुछ किया था और यहाँ पे फैनन यॉन पॉल सार्त्र के वर्क को रेफर करते हैं क्योंकि वो खुद भी एक ज्यू थे। वाइट पीपल ब्लैक्स की बॉडी से डरते थे और इसीलिए उन्हें कैस्ट्रेट भी किया जाता था ताकि उन्हें कोई सेक्सुअल थ्रेट ही न रहे।
तो ऐसे ब्लैक पीपल को अगली एंड ईवल समझा जाता था और इन्हीं चीज़ों के कारण उन्हें सोसाइटी से आइसोलेट किया गया। तो सेवन चैप्टर में फैनन बात करते हैं अल्फ्रेड एडलर की, जो कि एक ऑस्ट्रियन साइकोलॉजिस्ट थे, और जॉर्ज हीगल की, जो कि जर्मन फिलोसफर थे। ये दोनों ही अपनी रिकॉग्नाइजेशन थियरीज के लिए जाने जाती हैं कि ब्लैक्स इस सोसाइटी में रहते हुए अपने आप को रिकॉग्नाइज कैसे करते हैं। तो एडलर के अकॉर्डिंग ये जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं ये इंडिविजुअल हैं। जब कोई पर्सन सोसाइटी में रहते हुए किसी दूसरे पर्सन को देखता है तब वो अपने आप को जज करने लग जाता है एंड तब ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स अराइज होती हैं। जैसे कोई कलर्ड पर्सन वाइट मैन को सोसाइटी में देखता है तो उसके दिल में डिज़ायर अराइज होती है कि मुझे भी ऐसा बनना है, और ऐसे ही अबेंडनमेंट न्यूरोसिस डेवलप हो जाती है। एंड अगर वो इंडिविजुअल ऐसा मानने लग जाए कि मैं जैसा हूँ वैसा ठीक हूँ और किसी दूसरे की तरह दिखने की डिज़ायर्स वो छोड़ दे, तो ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी ख़त्म हो जाएंगी। बट फैनन इस बात से डिसएग्री हैं। वो कहती हैं कि ये प्रॉब्लम इंडिविजुअल नहीं है बल्कि सोसाइटल है, क्योंकि ब्लैक्स के सामने कंडीशंस ही ऐसी क्रिएट की जाती हैं कि उन्हें अपनी ब्लैकनेस अनप्लेजेंट लगने लग जाती है। और अगर हमें इसे ख़त्म करना है तो हमें चेंजेस सोसाइटी में लाने होंगे, लोगों की सोच में लाने होंगे, जिससे कि उन्हें ये लगे कि सोसाइटी में सभी लोग इक्वल हैं और तभी ब्लैक इस न्यूरोसिस से फ्री होंगे। अब बात करते हैं जॉर्ज हीगल की, जो कि अपनी डायलैक्टिकल थियोरी के लिए जाने जाते हैं। वो भी यही कहते हैं कि एक पर्सन अपने आप को रिकॉग्नाइज तब करता है जब वो अदर के कांटेक्ट में आता है। ब्लैक पीपल ने अपने आप को ब्लैक तब तक नहीं समझा था जब तक उन्होंने वाइट पीपल को कॉन्फ्रंट नहीं किया था। जब वो एक दूसरे के कांटेक्ट में आए, उन्होंने एक दूसरे को कंपेयर करना स्टार्ट कर दिया और ऐसे ही रेशिज्म डेवलप हुआ। तो इन सब चीज़ों को ख़त्म करने के लिए फैनन यही कहते हैं कि हमें लोगों को एजुकेट करना होगा, जितना हो सके उन्हें अवेयर करना होगा, क्योंकि स्लेवरी तो कब की ख़त्म हो गई, लेकिन मास्टर्स एंड स्लेव्स का जो कॉन्सेप्ट है वो आज भी हमारी सोसाइटी में एग्जिस्ट करता है, ऑल्दो इसकी फॉर्म्स चेंज हो गई हैं। तो इसके एट्थ एंड लास्ट चैप्टर में वो कार्ल मार्क्स को रेफ़र करते हुए कहते हैं कि आज की सोसाइटी बुर्जुआजी एंड प्रोलेटेरिएट में डिवाइड हो गई है and oppression, discrimination and exploitation हमें आज भी देखने को मिलता है। हम अभी फ्री नहीं हुए हैं, हमें अभी भी इन चीज़ों के खिलाफ लड़ना है एंड सोसाइटी में इक्वालिटी लेकर आनी है। हर एक इंडिविजुअल को डिग्निटी के साथ जीने का अधिकार होना चाहिए एंड ये सब चीज़ें तभी पॉसिबल हैं जब लोग एजुकेटेड हों, उन्हें लर्निंग से प्यार हो। और फैनन ये भी कहते हैं कि हमें फ्यूचर का सोचना है, फ्यूचर फोकस्ड होना है, पास्ट ऑब्सेस्ड नहीं।
सभी ओपन माइंडेड होने चाहिए एंड वो ये भी उम्मीद करते हैं कि जब नेक्स्ट टाइम वो किसी से क्वेश्चन पूछें तो वो सिर्फ ये पूछें that what does a man want. तो यहीं पे ये चैप्टर ख़त्म हो जाता है। इस वर्क में फैनन बेसिकली यही कहना चाह रहे हैं कि किसी को भी कंपार्टमेंटलाइज मत करो, कैटेगराइज मत करो, हर एक पर्सन की सिर्फ एक ही आइडेंटिटी होनी चाहिए एंड वो है ह्यूमन बीइंग।